हाँ, मैं हूँ advocate Ajay kashyap. स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका। बात करेंगे आज एक अहम समस्या पे जो हमको लगता है आज के इस दौर में बहुत बड़ी समस्या है, लोगों को इस पे सोचना चाहिए, समझना चाहिए। वो है पारिवारिक विवाद। पारिवारिक विवाद जो आज के समय में है दिनों पे दिन बढ़ती जा रही है। और पारिवारिक विवाद में जो Matrimonial dispute है, यानी कि जो वैवाहिक विवाद है, उसकी भी समस्या आज पे दिन ब दिन बढ़ बढ़ती जा रही है। इसका कारण कहीं ना कहीं वेस्टर्न कल्चर जो है हम अपना रहे हैं, अपनी सभ्यता और संस्कृति को भूलते जा रहे हैं, उसका भी कहीं ना कहीं असर है। तो वेस्टर्न कल्चर और साथ में जो टेक्नोलॉजी है उसके साथ में जो हम विकास कर रहे हैं और उसके साथ जो अपने पारिवारिक जो संबंध हैं उसका सामंजस्य बनाए रखना आज के समय में बहुत बड़ी चुनौती है। लोग आज़ादी, स्वतंत्रता के नाम पे, अपने हक और अधिकार के नाम पे जो अपनी संस्कृति और सभ्यता को पीछे छोड़ आए हैं, तो उसका कहीं ना कहीं असर आज हमारे परिवार में देखने को मिलता है। आज शादी के दो ही दिन बाद, एक ही दिन बाद लोगों में विवाद हो जा रहा है, लोग अलग हो जा रहे हैं, लोग कोर्ट में पहुंच जा रहे हैं, मुकदमा दाखिल हो जा रहा है उनके बीच। यहाँ तक कि बच्चा होने के बावजूद भी लोग divorce दाखिल कर दे रहे हैं अलग होने के लिए। बच्चे के भविष्य के बारे में नहीं सोच रहे हैं कि बच्चे का भविष्य क्या होगा। तो आज के समय में हमें लगता है बहुत बड़ी समस्या है। ऐसा नहीं है कि पहले के समय में लोगों के बीच विवाद नहीं होते थे, लोगों के बीच झगड़े नहीं होते थे, उस समय भी होते थे, लेकिन उस समय में लोग आपस में समझ के घर में ही रहते थे, वो दूसरे से अलग नहीं होते थे। लेकिन आज के दौर में थोड़ी छोटी छोटी बात पे लोग झगड़ा हो जा रहा है और अलग होने की ऐसे डिसीजन ले रहे हैं जैसे कोई खेल हो। भविष्य, उनके बच्चों का भविष्य, खुद का भविष्य पूरा बर्बाद हो जा रहा है, परिवार पूरे बिखर जा रहे हैं। तो आज के समय में इस समस्याओं को समझ के इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो लोगों को इस पर सोचना चाहिए, समझना चाहिए। हमको लगता है जो हमारी संस्कृति है, सभ्यता है, उसको बनाए रखना ही इस हम जो आज पारिवारिक विवाद जो है, उसको कम करने में हम भूमिका हो सकती है। पहले के समय में लोग एक दूसरे का लिहाज़ करते थे, सम्मान करते थे। आज के दौर में वो चीज़ें जो समाप्त हो जा रही हैं तो उसके चलते भी ना कहीं ना कहीं ये समस्याएँ हो रही हैं। जब हम वेस्टर्न चीज़ों की तरफ़ जाएँगे तो वेस्टर्न की जो जो चीज़ें हैं, जो अच्छी लग रही हैं, हम उसको तो अपना रहे हैं तो उसके साथ में साथ जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जो उसके दुष्प्रभाव हैं तो तो कहीं ना कहीं हमको देखने को मिलेंगे ही और समस्याओं से हमको गुजरना पड़ेगा। तो हमको लगता है आज के समय में जो भी पारिवारिक विवाद होता है, आपस में समझ लेना चाहिए। जहाँ तक कोशिश ये करना चाहिए, चाहे लड़की के परिवार वाले हों, चाहे लड़के के परिवार वाले हैं, दोनों परिवारों को आपस में समझा बुझा कर एक साथ रखने की कोशिश करना चाहिए तो लोग एक साथ रहें, अलग ना हो। नहीं तो परिवार आज के समय में कुछ कुछ छोटी छोटी झगड़ों पे ही लोग कोर्ट पहुँच जा रहे हैं, मुकदमा दाखिल हो जा रहा है और उनका लड़ना शुरू हो जा रहा है, अलग हो जा रहा है। हम लोग के पास जो समस्या आती है तो हम लोग भी सोचते हैं कि इनको समझा बुझा कर इनका परिवार बसा दिया जाए, परिवार अलग ना हो। लेकिन लोग इस कदर उनमें इरिटेशन और लोगों के बीच में जो है समस्याएँ जो इतनी अहम है, बढ़ गई हैं कि लोग समझने को तैयार ही नहीं हैं। लोग इस कदर फ्रस्ट्रेटेड हैं एक दूसरे से कि जैसे लगता है कि हाँ हमको अब साथ में रहना नहीं है। तो चीज़ों को समझने की ज़रूरत है। जहाँ तक कोशिश करना चाहिए लोगों को कि परिवार अलग ना हो, वो समझा बुझा के अपना परिवार बसा लें, इसी में भलाई है।